हर कोई जानता है कि बिल्लियों को ट्रेंड नहीं किया जा सकता है, बिल्लियां वह नहीं करती हैं जो उनके मालिक चाहते हैं, बिल्लियां अपनी नेचर को नहीं बदल सकती हैं और वे वही करेंगी जो वे करना चाहती हैं। लेकिन 1960 में CIA ने इसका उल्टा करने के बारे में सोचा। उन्होंने एक बिल्ली को एक जासूस बनाने के बारे में सोचा जिसे Russia से बहुत ही सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन सुनने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। उस समय CIA का मुख्य लक्ष्य सोवियत यूनियन से मूल्यवान गुप्त जानकारी निकालना था। सुनने के लिए माइक्रोफोन्स का यूज किया जा सकता था, लेकिन उस समय टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा डेवलप नहीं हुई थी। ऑपरेशन एकॉस्टिक किटी एक टॉप सीक्रेट प्लान था जिसमें बिल्लियों को लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के इक्विपमेंट्स से ट्रेंड किया जाता था और जिसका इस्तेमाल CIA Russia से सीक्रेट इंफॉर्मेशन निकालने के लिए इस्तेमाल करना चाहती थी। यह CIA का प्रोजेक्ट था जो कि 1960 में शुरू हुआ। बिल्लियों को इस्तेमाल करने के पीछे कई लॉजिक्स थे, जैसे बिल्लियां जहां चाहे जा सकती थी, फेंसेस को क्रॉस कर सकती थी, दरवाजों के नीचे से निकल सकती थी और सिक्योरिटी गार्ड्स से वह डरती भी नहीं थी। बिल्ली को एक सर्जन द्वारा उसके कान में माइक्रोफोन लगाया गया था। फिर उसकी खोपड़ी के नीचे एक छोटा सा रेडियो ट्रांसमीटर भी फिट किया गया था और उसके शरीर में एक बैटरी को भी छुपाया गया था। साथ में सर्जन ने उस बिल्ली के बालों के अंदर एक एंटीना भी फिट कर दिया था। इस प्रोजेक्ट को पूरा होते होते पाँच साल लग गए और 20 मिलियन डॉलर का खर्चा भी आया। CIA को पूरी आशा थी कि वह बिल्लियों को सिखा सकते हैं कि फॉरेन ऑफिशियल्स के कमरे में कहाँ और कैसे बैठा जाए। इस तरह बिल्लियां गुप्त रूप से किसी की भी निजी या प्राइवेट बातचीत को CIA को ट्रांसफर कर सकती थी। इस मिशन का पहला प्रोजेक्ट वाशिंगटन डी.सी में सोवियत एम्बेसी के बाहर एक पार्क में दो आदमियों की बातचीत सुनना था। बिल्ली को पार्क में भेजा गया, लेकिन वह बिल्ली सड़क पर चली गई जिससे उसकी एक टैक्सी के नीचे आकर मृत्यु हो गई। CIA ने एक बिल्ली को स्पाई करने के लिए चुना, लेकिन उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि बिल्लियों को ट्रेंड करना बहुत मुश्किल काम है। इतना पैसा और टाइम खराब होने के बावजूद CIA ने अपनी रिपोर्ट में इस एक्सपेरिमेंट को एक कामयाब प्रोजेक्ट के तौर पर जाहिर किया। उन्होंने अपने साइंटिस्ट्स की प्रशंसा की और यह साबित करने की कोशिश की कि कैट्स को वास्तव में थोड़ी सी दूरी तय करने के लिए ट्रेन किया जा सकता है। CIA ने इस प्रोजेक्ट में सिर्फ एक बिल्ली को ही ट्रेंड किया था। यह प्रोजेक्ट 1967 में बंद कर दिया गया क्योंकि उन्होंने पाया कि बिल्लियां कभी किसी का कहना नहीं मानती। CIA ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि ट्रेंड बिल्लियों को जासूसी जैसे काम करने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। CIA ने यह भी लिखा कि वह विश्वास करते हैं कि बिल्लियों को कम दूरी तक चलने के लिए तो ट्रेन कर सकते हैं, लेकिन किसी दूसरे देश में जाकर जहां पर की एनवायरनमेंट और सिक्योरिटी फैक्टर्स अलग है, ऐसी सिचुएशंस में बिल्लियां जासूसी नहीं कर सकती है। इस परियोजना का खुलासा 2001 में हुआ था, जब कुछ CIA के डॉक्यूमेंट्स को सार्वजनिक किया गया था। कुछ ह्यूमन राइट्स और लीगल एक्सपर्ट्स ने कहा कि हमें CIA को खत्म कर देना चाहिए क्योंकि ज्यादा शक्तियां होने की वजह से वह कानून के लिए खतरा पैदा कर रहे हैं।
इसका मतलब यह नहीं है कि अमेरिका की सरकार ने जानवरों को जासूसी की ट्रेनिंग देने के लिए सारे प्रोजेक्ट्स बंद कर कर दिए हो। 2006 में पेंटागन की defence advanced research projects agency या फिर दरपा ने साइंटिस्ट से साइबोर्ग कीड़े बनाने के लिए कहा। दरपा के समर्थन से यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कली के साइंटिस्ट्स ने सफलतापूर्वक एक साइबोर्ग कीड़ा बनाया जिसे वह दूर से कंट्रोल कर सकते थे। कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स और अफवाहें हैं जिससे पता चलता है कि और देशों ने भी जानवरों का इस्तेमाल जासूसी में किया था। तो चलिए जानते हैं उनके बारे में। यूएस नेवी ने इस बात को माना है कि उन्होंने डॉल्फिन्स को पानी के नीचे माइनिंग करने के लिए ट्रेनिंग दी थी, लेकिन कि लोगों का यह भी कहना है कि यूएस नेवी ने डॉल्फिन्स का इस्तेमाल जासूसी करने और दुश्मनों से खुफिया जानकारी इकट्ठा करने के लिए भी इस्तेमाल किया था। Russia ने कंफर्म किया है कि वह मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए बेलुगा व्हेल का उपयोग करता है। यूएस नेवी ने कई इन्वेस्टिगेशंस के लिए सी लायंस का उपयोग किया है। दुश्मन लड़ाकों को पहचानने के लिए अमेरिका ने कबूतरों का इस्तेमाल किया था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में बटालियनों के बीच मैसेजेस पहुंचाने के लिए कबूतरों का इस्तेमाल किया गया था। अमेरिकी सेना ने जासूसी के लिए रेवंस या फिर कौवों का भी इस्तेमाल किया है। रेवेंस पैटर्न्स का पता लगाने में अच्छे हैं, इसलिए उनका उपयोग दुश्मन लड़ाकों को पहचानने के लिए किया जाता था। 2007 में जब ईरानियन इंटेलिजेंस सर्विसेज ने एक न्यूक्लियर प्लांट के पास चौदह गिलहरियों को पकड़ा था, गिलहरियां विदेशी एजेंसियों के जासूसी उपकरण ले जा रही थीं और कार्रवाई करने से पहले ही उन्हें रोक दिया गया। 2011 में एक सऊदी अरब शिकारी ने एक ग्रिफॉन गिद्ध को पकड़ा और उसके पैर पर टेल अवीव यूनिवर्सिटी का टैग पाया। यह कहानी जनता और न्यूज़ एजेंसीज में फैल गई, जिन्होंने इजराइल पर जासूसी के लिए पक्षी का इस्तेमाल करने का आरोप लगाया। सूडान ने 1970 के दशक में जासूसी के लिए पेलिकन का उपयोग करने के लिए इजराइल की मोसाद सेवा पर आरोप लगाया। दोनों देशों के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं थे, जिससे इजरायली वैज्ञानिकों के लिए 2011 में एक पेलिकन को बचाना मुश्किल हो गया था, जिसे इजरायली जीपीएस तकनीक से टैग किया गया था और सूडान में पकड़ लिया गया था। ऐसे और भी कई उदाहरण हैं जहां जानवरों का इस्तेमाल दूसरे देशों की जासूसी करने के लिए किया जाता था। हालांकि गोपनीयता के कारण देशों और उनके सीक्रेट प्रोजेक्ट्स के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना कठिन है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाना न भूलें।